राइबरेली में लाल गंज थाना छेत्र के गोसे आना महले में रवीवार देशाम उस समय हड़कम पमच गया जब चार मंजल के एक मकान के निचले हिस्त में बने कपड़े के गोदाम में बीशर आग लग गई आग इतनी विक्राल थी कि किसी तरह लोगों ने सटर तो तोड़ लेकिन लोग आग बुजाने में नाकाव रहे वही सूचना पाकर फायर बिगेट की गाड़ी पहुची लेकिन आग का विक्रार रूप देखकर अने जगहा से भी फायर प्रिगेट की गाड़ी को बुलाना पड़ा जिसके बाद पूलसर फायर प्रिगेट की टीम ने मिलकर मकान की तीसरी मंजिल में फ़से परिवार के चास अदस्यों को पीछे के दूसरे मकान में कड़ी मशकत के बाद उतारा वही घंटों कड़ी मशकत के बाद आग पर काबू पाया जा सका फिलहाल आग कैसे लगी इसका अभी तक पता नहीं चल पाया लेकिन बताया जा रहा है कि गोतार में कई लाग का माल चल कर राक हो गया वहीं आग के पांडे सी एफो नहीं पताया की आग लगने की सूचना मिली थी तो फायर प्रिगेट की पांच गाडिया आग पुझाने में लगाई गई थी परिवार के अन्यफसिग हुए सदस्यों को शाको सल बहार निकाल लिया गया आग लगने का कारण अभी इस पस्क नहीं हो पा रहा है आग कैसे और कब लगी जाश की जा रही है राइबरेली से समभाद दाता हर्षी दिवेदी की रिपोर्ट आग लगने का कारण नहीं किसी के जाने कात्रा नहीं हुआ सबको सब्सक्राइब को बचा लिया गया गया पर चितने लुक्सान को बचाने का रहा है यहां पर पाच लाक्तर लुक्सान लगभा दुआ है आग लगने कारण आग लगने कारण परखम दिश्तिया जो है यह सब्सक्राइब के जाज की जाने की तो पताच लगभा दिश्टिश्टि